आज हम बनाएंगे अद्रक की चतनी इसके लिए हमें चाहिए तीन से चार इंच अद्रक, अद्रक को छोटे चोटे टुकड़ों में काट लेंगे, अद्रक को हमने छील कर धो लिया था, अब इसमें जीरा, धनिया, हल्दी, हरी मिर्च, और थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे, फिर रेव बाइस में नेम्बू का राज डालकर पीसेंगे, हमारा अद्रक पीस चुका है, अब इसे हम छोटेंगे, गैस ओन करें, इसमें एक बड़ा चमस तेल का डालें, और तेल को गर्म होने दें, फ्लेम को लो करें और ये लालमिष डाल दें, अब ये पीसा हुआ अद्रक डालें, जार को दो कर उसका पानी इसमें डाल दें, फिर नमक, चीनी, इसको मिलाएं, चीनी बिघलने तक इसे चलाते रहें, हमारी चटनी अब तयार है, चटनी बनके अब तयार है, इसे पराठो के साथ या किसी भी चीज के साथ सर्फ करें, ये खाने में काफी अच्छी लगती है, च्टनी तक बिछेन वोड़े हैं, शोकी या इसके साथ बमस्त भी